तो प्यारे विद्ध्यारतियों नमस्कार स्वागते आप सबकाय कोड़नाय वीडियो में प्यारे विद्ध्यारतियों आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं बोर्ड परिक्षट 2025 के लिए कक्चा 10 वी अंग्रे जी विशे के पेपर में आने वाले वेरी वेरी मोस्ट आइम पी कोश्चन तो चलेए के जल्दी से आगे बढ़ते हैं समझते हैं कि आपकी बोर्ड परिक्षट 2025 में कक्चा 10 वी अंग्रे जी विशे के पेपर में आपसे कौन-कौन से कोश्चन पूछे जाएंगे जी आप प्यार विद्यारति हूँ आज में यहाँ पर आपको वेरी वेरी मोस्ट आइम पी कोश्चन पी कोश्चन पी कोश्चन है तो यहाँ से आप सब लोग इनको देख ले और पूरा का पूरा समझ ले सांती साथ में आप लोग इस वीडियो को पूरा देख कर जाएएगा क्योंकि आज में यहाँ पर आपको इस पीडिये फैल को डाउनलोड करने का तरीका भी वताने वारा है चलो सबसे पहले हम समझते हैं दो-दोँ उंक वाले कोश्चन जो कि आपसे सबसे ज्यादा पूचे जाते हैं पेपर में इस वाले question को आप लोग complete कर लें ये पूरा का पूरा आपके पेपर में आएगा देखिए अगा question क्या लिखा है इसको आप लोग complete कर लेना उसके बाद में देखो एक ये वाला question why did Wanda say to her friend that she had hundred days ये भी आपके पेपर में आएगा उसके बाद में देखो तीसरे नमर का question ये भी आप लोग देख ले उसके बाद में how much money did Lencho ask for good his crops तो आप सब लोग यहां से question को याद कर लें ये बिल्कुल आपके पेपर में आने वाले question है और उसके बाद में ये question दिये गए है what made Lencho angry और उसके बाद का question ये लिका है why did any prank want to keep a diary और उसके बाद में why was the young seagal operate to fly ये भी आपके पेपर में आएगा तो ये सबी के सबी ऐसे question है जो कि बिल्कुल आपके पेपर में परिक्चाओं में पूछ जाने वाले हैं तो यहां से आप सब लोग इन question को अच्छे से complete कर ले ताकि आप सब लोग अपनी परिक्चाओं के पेपर में इनको अच्छे से लिख कर आ सके और उसके बाद में देखो कुछ questions ये दिये गए हैं तो इनको भी आप लोग देख ले प्रस्त नमर 9 को देख लिजीगा ये भी आपके पेपर में आएगा प्रस्त नमर 10 को भी देख लिजीगा जैसे की देखो ये भी आपके पेपर में आएगा ये आपके पेपर में परिक्चाओं में जरूप पूचे जाने वाले कोश्चन है और उसके बाद में देखो ये आगी कोश्चन दिये गए हैं देख सकती हो वाई ड़ज दा थिंक ठीज तिंक अने विल रियेक्ट टू दा थिप और उसके बाद में आव डिजीबल में पर्ष्ट बीकम विजीबल ये भी आपके पेपर में आएगा इस सभी के सभी ये से कोश्चन में यहां से आपको बता रहा हूं जो कि हर साल आपसे बार बार परिक्चाओं में पूछ जाते हैं और इस साल भी आपसे पेपर में पूछ जाएंगे ठीके वाइवाज विशेस पंप्री वरीड अबाउट ट्रीकी ये भी आपके पेपर में आएगा और वाट वाज अनेल डूइंग वेंदा थीप अप्रोस हिम और उसके बाद में वाट इज डेस्ट अप इसनो ये भी आपके पेपर में आएगा तो आप सब लोग यहां से इन कोश्चन को देख ले प्रस नमर 18 को देख ले वाट डू फायर एंड आयस इस्टेंट फोर इंदा पोयम ये भी आपके पेपर में आएगा वेर वाज दा टाइगर केप्ट इंदा जू और वाट इज ए हैमलोग ट्री ये भी आपके पेपर में आने वाले कोश्चन है सभी के सभी तो मैंने यहां से आपको बता दिये इस कोश्चन उसके बाद के कोश्चन ये लिके हैं देखो ये वाला कोश्चन भी आएगा आपके पेपर में और उसके बाद में सबी के सबी ऐसे कोस्टन है जो कि आप से बोर्ट परिक्चाव में पूझे जाने वाले हैं तो आप सब लोग यहां से इनको याद कर ले जैसे जैसे की वाइड़ेज करेज में टू मंडेला वाइवाज दा यंग सीगल अपरेट टू फाइनल इपलाई वाइड़ेज सीगल फादर मदर टीटन के जोल हिम टू फलाई और वाइज डेस्ट ओपिशनो वाइज डेस्ट ओपिशनो उसके बाद के ये कोस्टन लिखे हैं कुछ वाइड़ेज दा पोईट से है चैंज हिज मूड और उसके बाद में हाव हेज दा पोईट मूड चैंज ये भी आपके पेपर में आने वाले कोस्टन है यहां से आप सब लोग इनको देख लीजेगा उसके बाद के कोस्टन ये लिखे हैं कुछ इनको भी देख ले वाइड़ ड़ज दा पोईट से आई वुड नोट इंट्रूड ऑन हिम उसके बाद में ये कोस्टन है इज आमांड़ एन और पेन वाइड़ दर सी से सो तो ये भी आपके पेपर में आएगा और उसके बाद में देखो ये वाले कोस्टन सभी के सभी कोस्टन सा आप लोग देख ले इनको और कम्प्लिट कर लेना ये आपके पेपर में जरूब पूचे जाएंगे और इसके बाद में देखेगा पैरविद्यार्तियों आगे यहाँ पर तीन तीन अंक वाले कोस्टन डिसकस करने वाले हैं तो तीन अंक के जितने भी कोस्टन आपके पेपर में आपसे पूच जाते हैं न उनके उत्तर आप लोग थोड़ा सा बड़ा लिखा करो क्योंकि देखेगा इनकी सब्द सीमा 75 सब्द तक होती है अगर आप लोग 75 वर्ड में इनका उत्तर लिख कर आओगे न तो आपको इसके पूरे अंक दिये जाएंगे ठीके आप समझ लो कि कौन-कौन से से कोस्टन है जो कि पूचे जाने वाले हैं देखो पहला तो ये वाला कोस्टन दूसरा ये वाला और तीसरा कोस्टन ये दिया गया है वेर आर दा प्रीज इन दा पोएम आप सब लोग यहां से इनको देख ले और अच्छे प्रकार से पूरा इनको याद जरू कर लेना तोटाली A to Z ऐसे कोस्टन बता रहा हूं जो कि आपके पेपर में परिक्चाव में पूच जाने वाले हैं सबी के सबी वेरी वेरी मोस्ट आइम पी कोस्टन है यह तो आप सब लोग यहां से इनको देख ले और अच्छे से पूरा याद कर लेना इसके लाव कुछ कोस्टन से यह दिये गए हैं जैसे की वाट ड़ज मंडेला थेंग दा इंटरनेशनल लीडर डिस्क्राइब हाव डिर दा यंग सीगल मेड हिम फर्स्ट प्लाइट और उसके बाद में देखो तेरवा कोस्टन को देख ले चबदवा को देख ले पंदरवा को देख ले यह सबी के सबी ऐसे कोस्टन है जो कि आपके पेपर में परिक्चों में आपसे पूचे जाने वाले हैं देख सकते हो यह तो आप सब लोग इनको कम्प्रेट कर ले और देखेगा इसी परकार के कोस्टन से यह जो कि आपके पेपर में परिक्चों में आपसे पूचे जाने वाले हैं तो आप सब लोग इनको देख लें और अच्छे से पूरा इसको complete भी कर लें और देखेगा पैरे विद्यारतियों अगर आप लोग इस PDF फाइल को डाउनलोड करना चाहते हो तो हमार इस website पर आपको जाना है यहाँ पर आपको एक PDF मिल जाएगी आप लोग आसानी से यहाँ से PDF फाइल को डाउनलोड कर सकते हो अब देखेगा पैरे विद्यारतियों मैंने सभी विसे के लिए वेरी वेरी मोस्ट आइम पी कोश्चन के वीडियो बना कर डाल दिये हैं अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल लाएगी उनके ओपर क्लिक करके आप लोग समझती विसे के वेरी वेरी मोस्ट आइम पी कोश्चन के वीडियो जरूर देख ले क्योंकि अभी आपके पास में कापी समय है आप चाहे तो इन सभी चीजों को अच्चे प्रकार से कंप्रिट कर सकते हो आप इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पर पूरा करते हैं नमस्कार जे हिन जे भारत